VASANT RITU, जिसे हम रितुराज भी कहते हैं। यहाँ इस मौसम में भारतवर्ष में अधिकांश जगहों पर ना अधिक सर्दी, ना अधिक गर्मी का एहसास होता है। वसंत ऋतु में पतझड़ के बाद प्रकृति में नई नई कोपलें पेड़ों में निकलती हैं और वो नई नई कोपलें नई ऊर्जा का एहसास कराती हैं, हमें संदेश देती हैं कि मनुष्य को प्रतिदिन एक नई ऊर्जा के साथ अपने सभी कार्यों को संपन्न करते रहना चाहिए। इसीलिए प्रतिदिन शुभ प्रभात की कामना की जाती है। शुभ प्रभात का संदेश लोगों तक पहुंचाया जाता है। ये वसंत ऋतु प्रतिवर्ष आती है और
आके चली जाती है।
प्रकृति में एक नया उल्लास उत्पन्न करती है। हम सब के बीच में एक नया उल्लास, नई ऊर्जा, सकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न करती है। और वसंत ऋतु के मुख्य त्योहार होली का त्योहार उत्तर भारत में या यूँ कहें पूरे भारतवर्ष में मनाया जाता है। कहते हैं सतरंगी जो हमारी भावनाएँ हैं वो उमड़ती हैं और उमड़ कर एक हो जाती हैं। जिस तरह से विभिन्न उद्गम स्थानों से हमारी जन कल्याण की भावना लेती हुई हमारी नदियाँ कल कल करती हुई अम, अपनी अमृत जल से हम लोगों को सिंचित करती हैं, हम लोगों को जीवन दान देती हैं और अंततः समुद्र में समाहित हो जाती हैं। इसी तरह से हमारे सात रंग मिलकर इंद्रधनुष की रचना करते हैं। तो साथियों, बहनों और भाइयों, हम सब लोग वसंत ऋतु के आगमन का स्वागत करें और वसंत ऋतु ये भी कहता है कि हम अपने सभी नकारात्मक विचारों को समाप्त कर सकारात्मक विचारों को आत्मसात करें जन जन तक पहुंचाएँ। क्यों? पतझड़ होता है, अर्थात जीवन के समस्त दुखों का अंत होता है और जीवन के सुखद दिनों की शुरुआत भी वहीं से होती है। तो बहनों और भाइयों, हम जहाँ से सुखद वातावरण का निर्माण होता है, वहाँ से अपनी ज़िंदगी पुनः शुरू करें और एक नई ऊर्जा के साथ, नई मंगल कामना के साथ पूरे वर्ष ऊर्जान्वित रहें, सुखी रहें, खुशी रहें, दूसरों की हितार्थ, दूसरों की भलाई की कार्य करते रहें ताकि मानव जीवन सार्थक हो सके। क्यों? मनुष्य विवेकशील प्राणी है। मनुष्यों और अन्य जानवरों में अंतर है। बुद्धिमान है मनुष्य और मनुष्य को प्रकृति का सुप्रीम क्रिएचर कहा गया है। यदि हम हम सब प्रकृति की सर्वोच्च प्राणी हैं तो हम सब लोगों की सर्वोच्च जिम्मेदारियाँ भी हैं। इसलिए हमारे प्रकृति के प्रति ज़िम्मेदारी, हमारे समाज के प्रति ज़िम्मेदारी, हमारे गाँव, ज़िले, प्रदेश, देश और पूरे विश्व की ज़िम्मेदारी के साथ हमें कार्य करते रहना चाहिए। ये वाणी है, वाणी एक अमोल है। जो कोई बोले जान, ये तराजू तौल की, तब मुख बाहर आनी।
वाणी हमारी मधुर होनी चाहिए और वाणी में मधुरता जिसके पास है, वो ईश्वर की बड़ी असीम अनुकंपा उस पर बरसती रहती है। श्री राधे गोविंदम की बात हो या प्रभु श्री राम की बात हो, आध्यात्मिक भोजन नितांत आवश्यक है। जिस तरह से इस इस स्थूल शरीर के लिए आटा, गेहूँ, चावल, दाल की आवश्यकता होती है, इसीलिए मनुष्य को, विवेकशील प्राणी को हमें अच्छे बने रहने के लिए आध्यात्मिक जीवन की भी आवश्यकता होती है, अनुशासन की आवश्यकता होती है। मनुष्य मनुष्य की मानवीय गुणों से ओत प्रोत, दया, करुणा, शील की आवश्यकता होती है। सिंपैथी की जगह यदि हम एम्पैथी के बारे में सोचें तो अधिक सार्थक होगा। हम अपने जैसे सभी को समझना चाहिए। आत्मवत सर्वभूतेषु सा वही पंडित उच्यते। अपने जैसा सभी प्राणियों को समझना चाहिए तो वही पंडित होता है। मातृवत परदारेषु परद्रव्येषु लोष्ठवत आत्मवत सर्वभूतेषु सा वही पंडित उच्यते। पंडित का अर्थ ज्ञानी, वही पुरुष है, वही मानव है जो अपनी आत्मा जैसी दूसरी की आत्मा को समझना। आत्मवत सर्वभूतेषु परद्रव्येषु लोष्ठवत, दूसरे के धन दौलत को एक मिट्टी के ढेले के समान समझना। यदि ऐसे मानवीय गुण हैं तो वही ज्ञानी कहलाता है। एषां न विद्या न तपो न दानम, एषां न विद्या न तपो न दानम, ज्ञानम न शीलम न गुणो न धर्मा। ते मर्त लोके भुई भार भूताः मनुष्य रूपेण मृगाश्चरन्ति मृगाश्चरन्ति। कहा गया है, जिस मानव में विद्या नहीं है, विद्या ददाति विनयम, विद्या विनय देती है, अनुशासन देती है, विनम्रता प्रदान करती है। विद्या ददाति विनयम। येषाम न विद्या, जिस मानव में विद्या नहीं है। येषाम न विद्या न तपो न दानम, जिसमें तप नहीं है, दानशीलता नहीं है, न शीलम न शील है, न गुणो न गुण है, न धर्मा और न धर्म है। येषाम न विद्या न तपो न दानम ज्ञानम न शीलम न गुणो न धर्मा, ज्ञान नहीं है। ते मर्तलोके भूय भारभूता, इस मृत्युलोक पृथ्वी पर भार के समान है। ते भारभूता मनुष्य रूपेण मृगाश्रन्ति, वो मनुष्य के रूप में हिरणों जैसे, जानवरों जैसे विचरण करती है। इसलिए आइए मनुष्य, आइए हम सब लोग बहनों और भाइयों, आज वसंत ऋतु में हम रह रहे हैं। इस वसंत ऋतु को एंजॉय करें, आपस में प्रेम, सहिष्णुता, सद्भावना और ज्ञानशीलता का परिचय समाज के अंदर प्रदान करें, ताकि पूरा समाज नव पल्लव, नव सृजित प्रकृति का आवरण जैसा लेकर नए समाज की स्थापना हो, जहाँ पर किसी भी प्रकार का भेदभाव दिखाई न देता हो और समुद्र जैसा एकीकार हो जाए, विविधता में एकता का संदेश पहुंच जाए। तो वीणा की तार झंकृत हो, ऐसे बज जाए रण भेरी सभी बुराइयों के लिए। वीणा की तार ऐसे झंकृत हों, बन जाए रण भेरी सामाजिक बुराइयों के लिए, भ्रष्टाचारियों के लिए और नकारात्मक ऊर्जा के लिए। तो बहनों और भाइयों, मैं doctor SANTOSHI LAL KAMAL, advocate from Kanpur, इस वसंत ऋतु के आगमन पर आप सभी को हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं प्रेषित करता हूँ। जय हिंद, जय भारत, जय संविधान, जय वसंत ऋतु। धन्यवाद।